सो हेलो गाइज, ये है Bajaj Pulsar 125 single seat और स्टैंडर्ड वेरिएंट। इससे पहले वाला जो आ रहा था आप देख देख सकते हो 150 आ रहा था स्टैंडर्ड वाला, तो अभी 125 में आपको SINGLE SEAT के साथ आपको BELLY PAN भी मिल रहा है और उसका ग्राफिक्स भी अपडेट हो चुका है, आप देख सकते हो। इससे पहले वाला जो एक्स मॉडल आ रहा था इसके साथ साथ अभी आपको स्टैंडर्ड वेरिएंट में भी मिल जाएगा। ये ये दो वेरिएंट में अवेलेबल है। अगर आपको स्प्लिट सीट लेना है तो स्प्लिट सीट ले सकते हो, अगर आपको SINGLE SEAT लेना है SINGLE SEAT भी ले सकते हो। और यहाँ पे आपको बैटरी पैनल के ऊपर एक छोटा सा कार्बन फाइबर का स्टिकर देखने को मिल जाता है, जो कि पिछले वाले बाइक में नहीं था। तो यहाँ पे आप SINGLE SEAT में भी आ रहा है और स्प्लिट सीट में भी आ रहा है, और बाकी ग्लॉसी फिनिश के साथ थ्री डी डेकाल भी आ रहा है जो कि टंकी के ऊपर लगा हुआ है। और ये ग्लॉसी फिनिश है ब्लू कलर के साथ, और ये वेरिएंट जो है कॉपी हुआ है बिल्कुल स्टैंडर्ड से। तो स्टैंडर्ड का मतलब जो होता है 150 सीसी बाइक। तो सामने आपको एक कार्बन फाइबर का जो एक स्टिकर मिल जाता है मडगार्ड के ऊपर, और साइड में एक छोटा सा स्टिकर मिल जाता है मडगार्ड के ऊपर। और दोनों सेम टू सेम है, बस 125 सीसी BELLY PAN के साथ SINGLE SEAT आ रहा है और 125 सीसी BELLY PAN के साथ SINGLE SEAT के साथ डुअल सीट भी आ रहा है। तो अगर आपको डुअल सीट लेना है तो स्प्लिट सीट ले सकते हो, अगर आपको SINGLE SEAT लेना है तो SINGLE SEAT भी ले सकते हो। और यहाँ पे BELLY PAN जो अप्लाई हुआ है बिल्कुल स्टैंडर्ड मॉडल का ही अप्लाई हुआ है। और हेडलाइट के ऊपर आपको एक स्टिकर भी देखने को मिल जाता है। और बाकी आप बात करें ये पुराना वाला 125 सीसी का एक्स मॉडल वाला बाइक है, आप देख सकते हो। तो इसके साथ आपको BELLY PAN मिलता है, लेकिन आपको जो है SINGLE SEAT पसंद है तो आप ये वाला बाइक ले सकते हो। ये पुराना वाला एक्स मॉडल है और अभी जो है आया है BS6 का टू ट्वेंटी टू वाला वेरिएंट जो है एक्स मॉडल, अभी मतलब वो भी मिलेगा आपको। अगर आपको ये वाला पसंद है लेफ्ट साइड वाला जो कि ब्लू कलर में आ रहा है वो भी आप ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे और स्टिकर का ही फ़र्क है, बाकी कुछ भी नहीं है। अगर आपको स्टिकर रेड वाला पसंद आता है तो आप रेड वाला ले सकते हो, अगर आपको ब्लू वाला पसंद आता है तो ब्लू वाला भी ले सकते हो। और फिलहाल अभी ब्लू वाला का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी बढ़िया दिख रहा है, तो अगर आप ब्लू वाला लेना चाहते हो ले सकते हो। और ये ब्लू का जो डिज़ाइन है उसी के साथ आपको रेड भी मिल जाएगा। और ये ब्लू वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है, अगर आप दूर से देखते हैं तो आपको जैसे लगे ये 150 है, ठीक है गाइस। तो ये BELLY PAN का एक्स मॉडल वाला था जो कि मतलब पुराना हो चुका है, अभी ये नया वाला आया है 125 में, और इसका भी एक रेड वाला वेरिएंट आगे आ जाएगा। अगर आपको वो वाला पसंद है तो वो भी ले सकते हो। बाकी सब कुछ सेम टू सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है, बस खाली गाड़ी का स्टिकर का ऊपर जो है चेंजेस किया गया है। 150 सीसी का स्टैंडर्ड वेरिएंट में जो भी स्टिकर आया था इसमें वही अप्लाई किया गया है, बाकी कुछ भी चेंजेस नहीं है। यहाँ पे आपको low beam, high beam, pass light मिल जाता है, turn light left side right side and horn button भी मिल जाता है। उसके साथ राइट साइड में आपको engine on off switch kill का स्विच मिल जाता है और स्टार्ट बटन, यह है एक्सीलेटर और ये फ्रंट डिस्क का लीवर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक कवर मिल जाता है जो कि सो गाइज़ पीछे की तरफ़ देख सकते हो, ये है स्प्लिट सीट वाला, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं है। स्प्लिट सीट में आपको ग्रैब हैंडल दो पीस मिलते हैं, SINGLE SEAT में आपको एक सिंगल ग्रैब हैंडल मिलता है। सामने में आपको कुछ इस तरह का नज़र आपको देखने को मिल जाएगा। और बैटरी पैनल में दोनों साइड में एक छोटा सा स्टिकर ऐड किया गया है, carbon fibre edition. So guys अभी ये वाला जो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ले सकते हो। पीछे आपको SINGLE SEAT में आपको सिंगल ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाती है और स्टिकर में आप देख सकते हो यहाँ पे टैंक पैड जो है आपको ब्लू कलर में नहीं मिलता। अगर ब्लू कलर में मिल जाता तो थोड़ा अच्छा होता, हो सकता है आगे चेंज होके आ जाए। तो फिलहाल यही था ओवरऑल इस बाइक का रिव्यू। गाइज अगर आपको दोनों में कोई एक पसंद है तो ले सकते हो, बराबर है, बिल्कुल सेम है, खाली आपको सीट जो है डुअल सीट मिल जाती है एक में और एक में SINGLE SEAT मिल जाती है। सामने ये जो मडगाड़ के ऊपर कार्बन फाइबर का स्टिकर देख रहे हो, ये पिछला वाला बाइक में नहीं मिल रहा था, तो अभी आपको दोनों बाइक में मिल रहा है, single seat and split seat दोनों में। अगर आपको बैठने के लिए परेशान तो आप बिल्कुल SINGLE SEAT ले सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा होता है बैठने के लिए। सो गाइज ये है बजाज pulsar का 125 वाला SINGLE SEAT, जो कि आउटडोर आप में आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरह से। अगर आपको बैठने के लिए प्रॉब्लम हो रहा है तो अगर आपको आ, मतलब तीनों आदमी बैठ के जा रहे हैं तो आपको SINGLE SEAT बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो सामने एक टू इंडीज़ का बाइक है, आप देख सकते हो, उसका जो डिज़ाइन है स्टिकर ग्राफिक्स इसमें पूरा अप्लाई कर दिया गया है और belly pan का जो डिज़ाइन है थोड़ा अच्छा लग रहा है और आगे इसमें आपको रेड कलर का कॉम्बिनेशन भी आ जाएगा। तो बिल्कुल same carbon fibre edition with glossy finish. Glossy finish का मतलब यह है कि आपको गाड़ी जो है मतलब शाइनिंग करेगा, मतलब जैसे ही आपके गाड़ी के ऊपर कोई भी टॉर्च या सूरज गिरता है तो गाड़ी जो है शाइनिंग करेगा, तो इसको कहते हैं ग्लॉसी। उसका जो ऑपोजिट है उसको कहते हैं मैट। मैट में आपको कोई भी शाइनिंग वगैरह मतलब फिनिशिंग नज़र नहीं आएगा, पूरा मैट रहता है। लेकिन इसमें क्या है, थोड़ा सा स्क्रैच वगैरह गिर जाएगा तो जल्दी पता चल जाएगा, मैट में इतना पता नहीं चलता। सामने एक स्टैंडर्ड वर्जन का वेरिएंट का बाइक है और ये सामने टू इंडीज और ये 125। अभी तीनों का स्टिकर ग्राफिक्स जो है बिल्कुल सेम है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, बस खाली आपको इंजन में फ़र्क दिखने को मिल जाती है और टायर में और डिस्क ब्रेक वगैरह में उसमें एबीएस है और 125 में आपको एबीएस देखने को नहीं मिलता है। सो गाइज अगर आपको ये वाला मतलब ज़्यादा माइलेज चाहिए तो आप ये वाला बाइक आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मुझे आगे रेड कलर का बाइक मिलता है तो मैं ज़रूर रिव्यू करूंगा। तो belly pan यहाँ पे काफ़ी अच्छे से बैठ गया है, काफ़ी बढ़िया दिख रहा है, जो कि बहुत लोगों को पसंद है। पिछले वाले बाइक में नहीं मिल रहा था SINGLE SEAT में, तो अभी कंपनी आपको दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं, आपको अलग से belly pan परचेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो आशा करता हूँ ये वाला वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको यही वाला वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको मेरा अनबॉक्सिंग रिव्यू का वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।